Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज मैं थाने इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि Samsung A04 में अगर थाने Power Key की प्रॉब्लम आवे तो इसको हम किस तरीके से सोल्व कर सके हैं। ठीक है, तो इसको कंप्लीट मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि अगर आपकी इसमें Power Key अगर वर्क नहीं करती है तो हम उसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें कि अगर आपके देखो आ, Power Key का ट्रैक तो आपको हर कोई बता देता है, लेकिन हमारे मोबाइल में Power Key वर्क कैसे करती है, इसका जो वर्किंग प्रोसेस होता है वो किस तरीके से होता है, उसको कंप्लीट एक्सप्लेन करूंगा। ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लूँगा, बिना किसी तरीके से अपना टाइम ख़राब किए वीडियो ने आप स्टार्ट करा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, देखो इसका ट्रैक बता देता हूँ, उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ इसका वर्क कैसे करती है हमारी इसकी Power Key. सबसे पहले देख सकते हैं ये हमारा Samsung A04 का मदरबोर्ड है और उसमें इसके पीछे की तरफ आप देख सकते हैं जो ये वाला एंटीना है, ये है इसका Power Key का एंटीना। ठीक है, ये है इसका Power Key का एंटीना। तो इसकी सप्लाई कहाँ पर जाती है, ठीक है, इसकी सप्लाई आती है दोस्तों हमारे यहाँ पर देख सकते हैं, इसके नीचे की तरफ यहाँ पर आपको ये वाला एक कैपेसिटर दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, इस कैपेसिटर के इस वाले पॉइंट पर हमारे इसकी सप्लाई आती है। ठीक है, इस कैपेसिटर पर इसके इस पर सप्लाई आती है। उसके बाद जाती है दोस्तों हमारे यहाँ पर इस वाले रजिस्टर के अंदर, जो लगभग वन किलो ओम का होता है। ठीक है, यहाँ पर उसके ये रजिस्टर सीरीज के अंदर रहता है और उसके बाद यहाँ से हमारे इसकी सप्लाई जाती है सीधा हमारी Power आईसी के अंदर। ठीक है, यहाँ से हमारी इसकी सप्लाई जाती है सीधा हमारे इस Power आईसी के अंदर इसकी सप्लाई आ जाती है। ठीक है, यहाँ पर जो ये Power आईसी आपको दिखाई दे रही होगी, इस Power आईसी के अंदर हमारी इसकी सप्लाई आती है। ठीक है, अब दोस्तों मैं आपको बताऊं इसकी सप्लाई किस तरीके से होती है। इसकी सप्लाई ऐसे नहीं होती है कि हमारे इस वाले एंटीने से जा रही है, मैं आपको ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करूँगा। ठीक है, देखो यहाँ से सप्लाई नहीं जा रही है, उल्टी Power आईसी से इस पर आ रही है। अब मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा, मैं ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा, सीधा हमें एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है, देखो ये यहाँ पर आ जाते हैं। देखो मान लेते ये है हमारे इसकी यहाँ पर Power आईसी। ठीक है, Power आईसी है, इस Power आईसी से Power Key की सप्लाई निकली, कहाँ पर गई, एक रजिस्टर के अंदर। ठीक है, जो ये सीरीज के अंदर रहता है रजिस्टर के अंदर गई और उसके बाद इस रजिस्टर के बाद कहाँ गई, एक कैपेसिटर के अंदर। यहाँ पर एक कैपेसिटर भी लगा है जिसका एक सिरा यहाँ पर ग्राउंड से जुड़ा है, ये वाला ग्राउंड है मतलब माइनस वाला है। और उसके बाद यहाँ से सप्लाई निकली कहाँ पर, हमारे यहाँ पर एंटीना जो लगा है Power Key का। अब मैं आपको समझाता हूँ। देखो सबसे पहले ये हो गई power आईसी। कहाँ पर है power आईसी? यहाँ पर देख सकते हो। इस power आईसी से सप्लाई निकल रही है, कहाँ पर जा रही है? इस वाले कैपेसिटर पर, यहाँ पर देख सकते हैं, इस वाले सॉरी रजिस्टर पर, इस पे आ रही है। और उसके बाद कहाँ जा रही है? उसके बाद जा रही है यहाँ पर, देखो मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। देखो उसके बाद यहाँ से कहाँ पर जा रही है? उसके बाद यहाँ से जा रही है इस वाले कैपेसिटर पर। और इसका जो ये वाला सिरा है, ये है इसका माइनस वाला, ग्राउंड से कनेक्ट रहता है, ठीक है, जो कम जानते रिपेयरिंग में उसके लिए समझा रहा हूँ। और उसके बाद यहाँ से कहाँ जा रही है? उसके बाद यहाँ से जा रही है हमारे इस वाले एंटीने पर, ठीक है, यहाँ पर ये जो ये Power Key का एंटीना है इस पर जा रही है। तो दोस्तों हमारा मोबाइल ऑन कब होता है? जब हम इन दोनों को आपस में शॉर्ट करते हैं तब हमारा मोबाइल ऑन होता है, ये तो आपको पता है। अब दोस्तों मैं आपको समझाता हूँ ये वर्क कैसे करती है। देखो हमारे मोबाइल को कैसे पता चलता है कि उसका power बटन को दबाया गया है, तो उसके पीछे का वर्किंग प्रोसेस मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। देखो मान लेते हैं हमारे इस power आईसी से कितना वोल्टेज निकला, आ, वन वोल्टेज निकला, कितना? एक वोल्टेज निकला यहाँ से power आईसी से, एक वोल्ट यहाँ से power आईसी से आउट हो रहा है, ठीक है, एक वोल्ट power आईसी से गया, उसके बाद हमारे इस वाले रजिस्टर के अंदर यहाँ पर गया, और उसके बाद इस रजिस्टर से होता हुआ, इस रजिस्टर से होता हुआ हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर आया, और उसके बाद इस रजिस्टर से हमारे इस वाले कैपेसिटर पर गया, और कुछ वोल्टेज फिल्टर होकर ग्राउंड होता है, लेकिन ओवर वोल्टेज कुल मिला के यहाँ पर आया, और उसके बाद हमारे इस वाले एंटीने पर गया, ठीक है, इस वाले एंटीने पर आ गया। और उसके बाद क्या होता है, हमारे यहाँ पर इसमें माइनस वाला एंटीना एक और रहता है, हम इन दोनों को शॉर्ट करते हैं तभी तो मोबाइल ऑन होता है, ठीक है। क्या होता है, जब हम मोबाइल को ऑन करते हैं, मतलब हम जब हम power बटन को दबाते हैं तो ये आपस में शॉर्ट हो जाता है। तो शॉर्ट होता है तब क्या होता है, तब होता है जो ये वन वोल्टेज जो यहाँ से निकल रहा है, ये वाला वन वोल्टेज, वो वन वोल्टेज यहाँ पर यहाँ से होता हुआ सीधा ग्राउंड हो जाता है। मतलब जब हम इनको आपस में शॉर्ट करके रखते हैं तो यहाँ पर वोल्टेज हो जाता है जीरो, ठीक है। जैसे ही वोल्टेज जीरो हुआ, ठीक है, जैसे ही वोल्टेज जीरो हुआ तो हमारे इस आईसी को पता चल जाता है, मतलब हमारे आईसी को इस तरीके से प्रोग्राम किया जाता है कि हे आईसी, अगर तुम्हारे इस वाले पॉइंट पर अगर यहाँ पर वोल्टेज जीरो हो गया तो तुम्हारे को मोबाइल को ऑन करना है, तो वो उसको प्रोग्रामिंग के दौरान सिखाया जाता है। तो इस तरीके से होता है, इसको कहते हैं दोस्तों लॉजिक का लो होना। हमारा मोबाइल पूरा किस पर काम करता है, मोबाइल को थोड़ी ना पता चलता है कि उसको करना क्या है, उसको प्रोग्राम किया जाता है कि अगर आपका वोल्टेज कम हो गया मतलब लॉजिक लो हो गया, अगर वोल्टेज ज़्यादा हो गया मतलब लॉजिक हाई हो गया, मतलब आपका लॉजिक हाई हो गया है तो आपको क्या करना है, और अगर लॉजिक लो हो गया है तो आपको क्या करना है, वो कंप्लीट आपको इसको जो प्रोग्रामिंग को जब डिज़ाइन किया जाता है तब इसको प्रोग्राम किया जाता है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर दोस्तों यहाँ पर ये वर्किंग प्रोसेस आपको समझने में नहीं आया है तो प्लीज़ एक बार वीडियो को थोड़ा सा बैक आ जाइए और वापस देखिए यहाँ से, ठीक है, जहाँ से मैंने वर्किंग प्रोसेस समझाया वहाँ से वापस देखिए और आपको 100% समझ में आ जाएगा। तो आई होप दोस्तों ये जो वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो हेल्पफुल रहा है तो दोस्त वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।